हेलो दोस्तों, Edutimoney India की एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप अपना Saving account खुलवाना चाहते हैं State Bank of India में, तो आप किस तरह से घर के कंफर्ट में रहते हुए अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करके ये Saving account घर बैठे खुलवा सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस देखेंगे कि आप इस अकाउंट को किस तरह से खुलवाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम पूरे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को समझने के साथ साथ इसमें जो भी टेक्निकल इश्यूज आ सकते हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि आप उन टेक्निकल इश्यूज को किस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं या उनसे किस तरह से बच सकते हैं। तो सबसे पहले जब भी आप इस प्रोसेस को शुरू करेंगे तो इसके लिए आपको दो ऐप्स की आवश्यकता होगी। पहली तो होगी हमारी योनो SBI ऐप, जिसको आप अपने प्ले स्टोर से या फिर अगर आप एप्पल डिवाइसेस यूज कर रहे हैं तो ऐप स्टोर से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर ये ऐप आपके मोबाइल में आपने पहले से इंस्टॉल कर रखी है तो आपको ये इंश्योर करना है कि ये पूरी तरह से अपडेटेड है, यानी कि इसका लेटेस्ट वर्जन जो है वो आपके मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल्ड है। इसके अलावा आपका जो डिफ़ॉल्ट वेब ब्राउज़र है, जैसे मोस्ट ऑफ द केसेस में एंड्रॉयड डिवाइसेस में आप क्रोम यूज़ करते हैं और एप्पल डिवाइसेस में मोस्ट ऑफ द केसेस में लोग सफारी यूज़ करते हैं, तो आपको ये इंश्योर करना है कि ये दोनों एप्लीकेशन भी लेटेस्ट वर्जन पर हो और पूरी तरह से अपडेटेड हो। तो आपकी ये दोनों ऐप, एक तो योनो और आपका जो वेब ब्राउज़र है, ये पूरी तरह से अपडेटेड होने चाहिए। अगर ये दोनों ऐप्स आपके फ़ोन में अपडेटेड नहीं होंगे तो आपको इस प्रोसेस के अंत में जब वीडियो KYC आपका होगा उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है। सो आई रेकमेंड कि इस प्रोसेस को शुरू करने से पहले ये इंश्योर ज़रूर कर लें कि ये दोनों ऐप्स पूरी तरह से अपडेटेड हैं। अब प्रोसेस देखते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये योनो SBI ऐप इंस्टॉल करनी है। इस ऐप को जब आप इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस खुलेगा। कुछ एक या दो सेकंड की प्रोसेसिंग के बाद आपका जो अगला पेज है इस ऐप पर वो कुछ इस तरह का खुलेगा। हम नया अकाउंट खुलवा रहे हैं तो हम क्लिक करेंगे न्यू टू SBI पर। न्यू टू SBI पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर हमारे सामने तीन मेन्यू खुलेंगे, open new saving account, home loan और कार लोन। तो हम यहाँ पर अपना Saving account open करने का प्रोसेस देख रहे हैं तो ओपन Saving account पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दो तरीके बताए हुए हैं इसमें अकाउंट खोलने के, एक तो विद ब्रांच विजिट और विदाउट ब्रांच विजिट। तो हम घर पर रहते हुए घर के कंफर्ट में अपना अकाउंट खोलना चाह रहे हैं तो हम क्लिक करेंगे without branch visit. Without branch visit पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज पर ये ऑप्शन दिखाएगा। तो हम लोग योनो के माध्यम से जो अकाउंट खोलने वाले हैं वह अकाउंट हमारा इंस्टा प्लस saving account कहलाता है। इस अकाउंट के कुछ बेसिक फीचर्स ये हैं कि आपका जो अकाउंट है वो फुली KYC होगा, जो आपके KYC का वेरिफिकेशन है वो एक वीडियो कॉल के जरिए होगा और इसमें बैलेंस की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, यानी कि आप जितना चाहें बैलेंस रख सकते हैं, जितनी चाहे ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। अगर आप सैलरी अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो इसको टिक करेंगे, हम सैलरी अकाउंट नहीं खुलवाना चाहते हैं तो हम सीधा सबमिट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पर आपको दो मेन्यू दिखाई देंगे, स्टार्ट ए न्यू एप्लीकेशन और रिज्यूम एप्लीकेशन। इस रिज्यूम एप्लीकेशन मेन्यू का उपयोग हम लोग तब करेंगे, मान लीजिए हम अकाउंट ओपनिंग के प्रोसेस में काफी आगे निकल गए, हम अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करेंगे, फिर कोरस्पॉन्डिंग एड्रेस रिकॉर्ड करेंगे, उसके बाद नॉमिनेशन करेंगे, यूआईडी का वेरिफिकेशन करेंगे, तो हम काफी आगे निकल गए। फिर हमारे कुछ टेक्निकल ग्लिच की वजह से या फिर हमारा इंटरनेट नहीं चलने की वजह से हम जो है एप्लीकेशन आगे नहीं बढ़ा पाए। तो उस केस में क्या होगा कि आपका एक आईडी पासवर्ड जो जनरेट हो जाएगा यहाँ पर इस एप्लीकेशन को जब आप प्रोसेस करेंगे तो आप रिज्यूम एप्लीकेशन पर दोबारा क्लिक करके पीछे वाले सारे स्टेप्स आपको करने पड़ेंगे। उसके बाद जब इस स्टेप पे आएंगे तो सीधा रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल नंबर और पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे और आप सीधे उसी पेज पर पहुंच जाएंगे जहां पर आपको वो टेक्निकल प्रॉब्लम आई थी। तो ये जो रिज्यूम एप्लीकेशन का जो पेज है वो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और जो भी आप अपने एप्लीकेशन का पासवर्ड बना चुके होंगे वो डालकर आप रिज्यूम पर क्लिक करेंगे और आप डायरेक्टली उसी पेज पर पहुंच जाएंगे जहां पर आपकी एप्लीकेशन क्रैश हुई थी या किसी वजह से आपकी एप्लीकेशन, आपकी जो मोबाइल ऐप है वो बंद हो गई थी। तो हम यहाँ पर एक नई एप्लीकेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे जो प्रोडक्ट्स के कुछ फीचर्स बताएगा यहाँ पर। पहला फीचर, ये एक फुली KYC अकाउंट है जो कि वीडियो कॉल के माध्यम से खुलेगा। दूसरी चीज, पेपरलेस अकाउंट है, आपको किसी तरह के कागज की जरूरत नहीं होगी, ब्रांच विजिट की आवश्यकता नहीं है, पर्सनलाइज्ड रुपए डेबिट कार्ड आपको प्राप्त होगा, यानी कि एटीएम कार्ड भी आपका यहीं से अप्लाई हो जाएगा जब आप अकाउंट खोल रहे होंगे। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपका जो पैन कार्ड है वो आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ज़रूरी है। इन फीचर्स को देखने के बाद हम लोग इस मेन्यू पर, इस चेकबॉक्स पर टिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज पर हमें पूरा प्रोसेस बताएगा कि ये अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस किस तरह से काम करेगा। जनरली जब आप ब्रांच में अकाउंट खोलने जाते हैं तो प्रोसेस कुछ इस तरह का होता है। आप एक अकाउंट ओपनिंग फॉर्म भरते हैं, फॉर्म को आप सबमिट करते हैं अपने KYC documents के साथ, यानी कि आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ के साथ ब्रांच ऑफिशियल को सबमिट करते हैं। ब्रांच ऑफिशियल वेरीफाई करता है कि आपने अकाउंट ओपनिंग फॉर्म जो है वो ठीक भरा है, आपके जो KYC documents हैं वो सही हैं। ये सब वेरिफिकेशन होने के बाद वो आपका अकाउंट ओपन कर देगा। यहाँ पर क्या होगा, यही प्रोसेस होने वाला है। ये प्रोसेस होगा आपका ऑनलाइन माध्यम से। अकाउंट ओपनिंग फॉर्म और KYC डिटेल्स आप भर देंगे, आपकी इसी एप्लीकेशन में इसी प्रोसेस के माध्यम से। ब्रांच ऑफिशियल्स आपसे जुड़ जाएगा एक वीडियो कॉल के माध्यम से और आपके KYC documents को वेरीफाई कर लेगा और आपका अकाउंट खोल देगा। प्रोसेस सारा वही है, बस तरीका चेंज हो गया है। यहाँ आप ब्रांच जाने की बजाय ये सारा प्रोसेस ऑनलाइन करेंगे और उसके बाद वीडियो कॉल के माध्यम से आपकी जो है आइडेंटिटी वेरीफाई कर ली जाएगी। तो यहाँ पर प्रोसेस को अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, अदरवाइज नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और अपना ईमेल आईडी एंटर करना है। यहाँ ध्यान रखना है ईमेल आईडी कंप्लीटली ऑप्शनल है, आपको मोबाइल नंबर एंटर करना ज़रूरी है। तो हमने यहाँ पर दोनों एंटर कर दिए हैं। दोनों एंटर करने के बाद हम सबमिट बटन पर क्लिक कर रहे हैं। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपके जो ओटीपी है वो चले जाएंगे आपके मोबाइल पर भी और ईमेल आईडी पर भी। अब आपका मोबाइल नंबर और ईमेल जो है दोनों वेरीफाई होंगे। आप ओके पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मोबाइल का ओटीपी और ईमेल का ओटीपी यहाँ पर एंटर करेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर आपसे आपका पासवर्ड पूछेगा जो कि आपको रखना है। पासवर्ड कुछ इस तरह का होगा, मिनिमम एट करेक्टर होने चाहिए, प्लस एक अपर करेक्टर भी होना चाहिए और एक लोअर करेक्टर होना चाहिए। डिजिट होनी चाहिए एक दो तीन चार जो कुछ भी, और एक स्पेशल करेक्टर जैसे at the rate, star, plus इस तरह का। तो इन जनरल मैं एग्जांपल के लिए बता रहा हूं, जैसे S B I at the rate एक दो तीन चार, यहाँ पर capital letter, small letter, special character और नंबर, ये चारों चीजें आ जाएंगी। तो ये पासवर्ड रखने के बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग सेलेक्ट करेंगे। सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करने के पीछे कारण ये है कि अगर आप किसी वजह से अपना पासवर्ड भूल जाएं तो आप इस सिक्योरिटी क्वेश्चन का प्रयोग करके उस पासवर्ड को दोबारा से रिट्राइव कर सकते हैं। तो सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर ये ड्रॉप डाउन मेन्यू से सेलेक्ट करेंगे और उसका कोई भी आंसर सेलेक्ट करेंगे, जैसे what is your best friend, तो इसका आंसर मैं लिख रहा हूँ SBI. तो आप इस क्वेश्चन को सेलेक्ट करके और इस आंसर को डालने के बाद अपना पासवर्ड दोबारा से चेंज कर सकते हैं। अब इस ड्रॉप डाउन मेन्यू में और क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने ये कुछ एक स्क्रीनशॉट इसमें डाल दिया है जिसमें कुछ क्वेश्चंस दिखा रखे हैं कि फेवरेट ऑथर कौन है, बेस्ट फ्रेंड कौन है, नेबर्स पेट नेम कौन सा है, फेवरेट हॉबी क्या है, फूड क्या है, स्पोर्ट्स क्या है। तो इस तरह से आप जो है देख सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका आंसर यहाँ रख के और इसको आप याद रखेंगे। तो यहाँ तक आपने देखा, आपने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है, वो वेरीफाई हो गया है। दूसरी चीज़, आपने अपना पासवर्ड भी यहाँ पर रख लिया है। तो स्टार्टिंग में हम लोगों ने जहाँ से ये एप्लीकेशन स्टार्ट की थी वहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन था कि हमें अपनी एप्लीकेशन दोबारा से रिज्यूम करनी थी, वहाँ पर यही दो क्रेडेंशियल डाले जाते हैं अगर आपकी जो एप्लीकेशन है किसी वजह से क्रैश कर जाती है या टेक्निकल इशू की वजह से बंद हो जाती है। इन दोनों चीज़ों को आपको याद रखना है। अब ये सारी डिटेल डालने के बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपसे एक डेक्लेरेशन लिया जाएगा फटका सीआरएस का। इसको क्लिक करेंगे, टिक करके हम लोग नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद ये ऐप हमारी कुछ पर्सनल डिटेल्स कैप्चर करेगी। तो पर्सनल डिटेल के पेज में आप इस मेन्यू को स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप इस एग्री बटन को टिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपकी आधार की डिटेल ये मांगेगा। यहाँ पर हम लोग अपनी आधार की डिटेल एंटर करने के लिए इस बटन पर क्लिक करेंगे। बटन पर क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ देख रहे होंगे कि यहाँ पर नेक्स्ट बटन गायब हो चुका है। गायब होने का मतलब ये है कि अभी आपको नेक्स्ट पर क्लिक करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये ऑटोमेटिकली आपको नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। तो आप एंटर आधार नंबर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा आधार पर उसको उस पर आपका ओटीपी चला जाएगा। ओके पर क्लिक करेंगे और उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हम लोग सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद हमारी जो पर्सनल डिटेल्स हैं जो आधार में फीडेड है वहां से ये सारी डिटेल्स ऑटोमेटिकली फैच करेगा। यहाँ पर आपका आधार नंबर आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, जेंडर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। ये ऑटोमेटिकली उठाएगा ये सारी चीजें आपके आधार के रिकॉर्ड से। इसके बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका एड्रेस और पिन कोड आ जाएगा। इसके बाद स्टेट, सब डिस्ट्रिक्ट और विलेज ये आपको मैनुअली सेलेक्ट करना पड़ेगा अपना। ये सेलेक्ट करने के बाद इस चेकबॉक्स पर टिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। पर्सनल डिटेल कैप्चर होने के बाद आपका एड्रेस जो है उसकी डिटेल आपसे लेगा। ये डिटेल आप लोग यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस में आप अपना मकान number, area, city, state, pin code और एड्रेस कब तक वैलिड है ये सारी डिटेल डालेंगे। डालने के बाद ये आपको तीन चेकबॉक्स है, इनको टिक करना है, कुछ अंडरटेकिंग्स है, इसको टिक करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। आपको अपना पैन नंबर डालना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आप जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको पर्सनल डिटेल में आपकी फोटो दिखाएगा। ये जो फोटो है ये उठाता है आपके आधार कार्ड से, तो आधार कार्ड वाली फोटो आपको यहाँ दिखाई देगी। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे कि आप कितना पढ़े लिखे हैं। सपोज मैं ग्रेजुएट पर टिक कर रहा हूं। जैसे ही हम लोग इस पर टिक करेंगे नेक्स्ट पेज आ जाएगा। आप अपना मैरिटल स्टेटस टिक करेंगे, मैरिड, अनमैरिड या अदर्स। ये टिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपकी एडिशनल डिटेल्स, आप अपना प्लेस ऑफ बर्थ भरेंगे। उसके बाद अपना फादर नेम आप यहाँ पर फीड करेंगे, मदर नेम जो है वो फीड करेंगे आप लोग यहाँ पर, और स्पाउस नेम अगर आप मैरिड हैं तो यहाँ पर भरेंगे और इस चेकबॉक्स पर टिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप करते क्या हैं उसके बारे में आप डिटेल्स फीड करेंगे। तो मैं यहाँ पर सर्विस सेलेक्ट करता हूँ। सर्विस सेलेक्ट करने के बाद मेरे से पूछेगा, अगर मैं सर्विस सेलेक्ट करता हूँ तो ये पूछेगा कि मैं किस तरह की जॉब कर रहा हूँ। अदर सेलेक्ट करता हूँ तो कुछ इस तरह का मेन्यू मेरे पास आ जाएगा कि अदर्स में कौन-कौन सी जॉब्स आती हैं। जैसे आप देख सकते हैं रिटायर्ड हो गया, जर्नलिस्ट, हाउस वाइफ, स्टूडेंट्स, तो इस तरह की जॉब्स मेरे को दिखाएगा और आप इस पर टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप नोट कैटेगराइज्ड पर भी टिक कर सकते हैं। अब मैंने सर्विसेज सेलेक्ट किया है तो नेक्स्ट पेज में पूछेगा कि कौन सी services, state government, centre, PSU, private service और do not want to declare. तो यहाँ पर आप अपनी टाइप ऑफ सर्विस सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करते ही नेक्स्ट पेज आ जाएगा, आपसे इनकम पूछेगा तो मैंने अपनी इनकम डाल दी है दो लाख रुपए पर ईयर। ये आपकी एनुअल इनकम है, ये ध्यान रखिएगा। ये डालने के बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका रिलीजन पूछा जाएगा, आप जिस भी रिलीजन से बिलोंग करते हैं आप उसको क्लिक कीजिए और ये नेक्स्ट पेज पर अपने आप मूव हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पर आपकी कैटेगरी पूछी जाएगी तो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस पर आप क्लिक कीजिए और इसके बाद नॉमिनेशन डिटेल जो है आपको भरनी होगी। नॉमिनेशन में आप नॉमिनी का नाम, उनका आपके साथ क्या रिलेशनशिप है, उनका डेट ऑफ बर्थ ये भर दीजिए। और अगर नॉमिनी माइनर है तो उस केस में नॉमिनी के गार्जियन का नाम और गार्जियन की एज, ये दोनों चीजें भरेंगे। भरने के बाद हम लोग नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पर नॉमिनी का हम लोग एड्रेस फीड करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर पूछेगा कि आप ये अकाउंट कहाँ खुलवाना चाहते हैं, तो इसके दो तरीके हैं। अगर आपको ब्रांच कोड पता है तो आप ब्रांच कोड पर क्लिक कीजिए, ब्रांच कोड डालिए और उस ब्रांच को सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको ब्रांच कोड नहीं पता है तो ब्रांच नेम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। कोई भी ब्रांच जो है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे केस में मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ बीकानेर। बीकानेर जैसे ही मैं सेलेक्ट करूंगा तो नीचे लिस्ट आ जाएगी कि बीकानेर में कौन कौन सी ब्रांचेज हैं और उनमें से मैं कोई भी ब्रांच सेलेक्ट करके अपना अकाउंट खोल सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर ब्रांच सेलेक्ट कर ली। नेक्स्ट पेज पर मुझे यहाँ पर ब्रांच दिखा देगा। ब्रांच दिखाने के बाद हम लोग नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर टर्म्स एंड कंडीशंस दिखाएगा तो आप लोग क्लिक करेंगे रीड टर्म्स एंड कंडीशंस पर और इसको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप इस बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करके और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट करते ही एक बार फिर से आपके पास ओटीपी आएगा, ओके पर क्लिक करेंगे और इस ओटीपी को हम लोग वापस एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हम लोग नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पर आपके एटीएम कार्ड की डिटेल पूछेगा, डेबिट कार्ड की डिटेल। तो डेबिट कार्ड में आप एक चीज चेंज कर सकते हैं कि कार्ड के ऊपर जो नाम है वो आपको दिखा रहा होगा, जो नाम आपके अकाउंट में आपने अपना डाला है। तो अगर आप यहाँ पर कार्ड पर कोई और नाम चाहते हैं तो वो नाम यहाँ पर आप डाल सकते हैं और वही कार्ड, वही नाम जो है आपके एटीएम कार्ड पर प्रिंट होकर आएगा। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका एक टोकन नंबर जनरेट हो चुका है। I recommend कि इस टोकन नंबर को आप किसी पेपर पर, किसी कॉपी पर लिख लें। ये जो टोकन नंबर है ये तीन दिनों के लिए वैलिड है, यानी कि आपको अपना वीडियो कॉल के माध्यम से जो वेरिफिकेशन है वो तीन दिन में करना ही करना है। तो अब इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद इस अंडरटेकिंग को हम लोग टिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन पर आपको वीडियो KYC का प्रोसेस जो है उसकी एक समरी दे देगा। तो जब भी आप वीडियो कॉल का प्रोसेस शुरू करेंगे तो आपको जो चीजों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बता देता हूं। आपको अपना original PAN card, original Aadhaar card, ये दोनों हमेशा पास में रखने हैं, एक पेन और एक व्हाइट पेपर। ये चार चीजें आपको हमेशा अपने पास रखनी है जब भी आप अपना वीडियो KYC का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहां पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद स्टार्ट वीडियो कॉल पर क्लिक करेंगे। अब आप जब स्टार्ट वीडियो कॉल पर क्लिक करेंगे तो ये अब आपको रीडायरेक्ट करेगा आपके वेब ब्राउजर पर। फॉर एंड्रॉइड, एंड्रॉइड के केस में हम मान सकते हैं आपके जो क्रोम ब्राउजर है उस पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा। तो क्रोम ब्राउजर आपका इसीलिए अपडेटेड होना जरूरी था। तो क्रोम में KYC प्रोसेस आपका स्टार्ट होगा। आप I agree पर क्लिक करेंगे, स्टार्ट जर्नी पर क्लिक करेंगे। यहां पर क्लिक करने के बाद आपको बता रहा है कि आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड पास में रखना है, पेन और पेपर पास में रखना है। तो मैंने आपको बताया कि आपको आधार कार्ड भी साथ में रखना है, तो ये इंश्योर कीजिएगा कि आप अपना आधार कार्ड अपने साथ में जरूर रखें। ये तीनों चीजें साथ में रखने के बाद आप I am ready पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो वेब ब्राउजर है वो परमिशंस मांगेगा आपके कैमरा की, क्योंकि कैमरा के माध्यम से ही आपका जो वीडियो है वो सामने बैंक ऑफिशियल को दिखाई देगा। माइक्रोफोन की, क्योंकि अगर माइक्रोफोन की परमिशंस ऑन नहीं होंगी तो आपकी बात जो है वो आगे सुनाई नहीं देगी। उसके बाद लोकेशन की, तो ये तीन परमिशंस आपको देनी है। आप यहाँ पर अलाउ परमिशन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज जो आपका दिखाई देगा वहां पर आपसे परमिशन मांग रहा है, तो आपको अलाउ कर देना है। नेक्स्ट पेज पर जब आपसे दोबारा पूछेगा तो यहाँ आपको सेलेक्ट करना है वाइल यूजिंग द ऐप, इसको क्लिक करेंगे। ये कैमरा की परमिशंस हो गई। इसी तरह से आपसे माइक्रोफोन की परमिशंस भी लेगा और इसी तरह से आपसे लोकेशन की परमिशन भी देगा। लोकेशन की परमिशन हो सकता है आपके सामने ये प्रॉब्लम आए, रिट्राई का ऑप्शन आपको दिखाई देता रहे। ये इसलिए होगा कि आपको अपने मोबाइल में लोकेशन ऑन करनी है, स्वाइप डाउन करना है ऊपर से और आपकी लोकेशन जो है ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद रिट्राई पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये लोकेशन की परमिशंस भी ऑन हो जाएंगी। अब इसके बाद आपकी जैसे ही वीडियो कॉल शुरू होगी तो दूसरी तरफ बैंक ऑफिशियल आपसे बात करेगा, आपसे आपके ओरिजिनल आईडी प्रूफ दिखाने के लिए कहेगा। ओरिजिनल आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ दिखाने के बाद आपका एक सिग्नेचर कैप्चर होगा, जो कि आपने अपना व्हाइट पेपर और पेन साथ में रखा था, उस पर आप अपना सिग्नेचर करेंगे और उस ऑफिशियल को दिखाएंगे तो वो आपका सिग्नेचर कैप्चर हो जाएगा। इसी वीडियो कॉल के दौरान आपकी एक फोटो भी कैप्चर की जाएगी जो कि आपके अकाउंट में हमेशा दिखाई जाएगी आपके वेरिफिकेशन के लिए जब भी आप ब्रांच में जाएंगे। ये वेरिफिकेशन प्रोसेस के बाद जब आपका कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा तो उस समय आपको ये एसएमएस आएगा, thank you, your video call has ended, we have successfully recorded your information, you will shortly receive an update on the status of your application. इसके बाद कुछ समय बाद आपको एक एसएमएस आ जाएगा जिसमें आपको अपना अकाउंट नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है कि वीडियो कॉल के माध्यम से आप स्टेट बैंक में Saving account किस तरह से खुलवा सकते हैं। अगर इस प्रोसेस में किसी तरह की प्रॉब्लम आप फिर भी फेस करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो please like and share the video and don't forget to subscribe the channel. Thank you so much.